दिवाली के लिए स्पेशल मिठाई बनाते हैं, वो भी सिर्फ तीन चम्मच घी में। एक कढ़ाई में तीन चम्मच देसी घी ले लिया है। इसमें हम ऐड कर लेंगे एक कप दूध, जो घर पे हम नॉर्मल गरम करके रखते हैं वही दूध मैंने लिया है। इसको अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं। जब इसमें बॉईल आ जाए तब हम इसमें ऐड कर लेंगे एक कप मिल्क पाउडर। तो आधा मिल्क पाउडर अभी डाल रही हूँ मैं और आधा बाद में डालूंगी। दो पार्ट्स में इसको डालेंगे, इससे इसका टेम्परेचर मेंटेन रहेगा और इसमें लम्स भी नहीं पड़ेंगे। अच्छी तरह से जब मिल्क पाउडर घुल जाए तो दूसरा आधा भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप दूध की क्वांटिटी को ट्रिपल कर ले और इसको गाढ़ा होने तक आप पकाएं। देखिए गाढ़ा हो चुका है। अब आधा कप शुगर लेंगे। शुगर को भी हम धीरे-धीरे करके डालेंगे ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे और लो टू मीडियम फ्लेम पे आप कंटिन्यूसली चलाते हुए इसको पकाते जाए। इसको गाढ़ा करना है हमें। तो ये देखिए शुगर डिसॉल्व हो गई, तो दूसरा भी हम इसमें ऐड कर लेते हैं। इसी तरह से आप इसको चलाते जाए। ये देखिए गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। इसका बेसिकली हमें मावा बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मावा बन चुका है और बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आने लगी है। अब हम इसको और पकाएंगे। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब मैं इसे दो कलर में बनाने वाली हूँ, तो एक चौथाई भाग मैं इसमें से निकाल लूँगी, यानी वन फोर्थ पार्ट आप थोड़ा सा निकाल लें और थोड़े के अंदर हम one tablespoon cocoa powder add करेंगे। अगर आपको कोको फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप कोई भी कलर ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसको चॉकलेट फ्लेवर देना चाहती हूँ और एक मिनट के लिए पका लिया है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। तब तक हम ये जो सफ़ेद वाला हमने निकाला था इसको हम सेट कर लेते हैं। तो पाँच मिनट पेपर का यहाँ यूज़ किया है मैंने फ्रेंड्स, और गरम-गरम में ही आपको इसको एक शेप दे देना है। तो मैं स्पैचुला की हेल्प से इसे इस तरह से एक लोफ, एक ब्लॉक का शेप दे दूंगी। अगर आप चाहें तो इसको राउंड शेप भी दे सकते हैं। मैं इसको इस तरह से स्क्वायर लोफ का शेप दे रही हूँ और इसी तरह से इसको रैप कर लूँगी पाँच मिनट पेपर पर और इसको मैं फ्रिज में रख दूंगी दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। तो बस, और दूसरा जो चौको वाला हमने बनाया था उसको मैंने पाँच मिनट पेपर पे निकाल लिया है और इसको हम थोड़ा सा मसलेंगे, नीट करेंगे। और ये गरम-गरम है इसलिए मैं स्पैचुला से ही कर रही हूँ फ्रेंड्स। और इसके ऊपर एक प्लास्टिक या दूसरा पाँच मिनट पेपर रख के इसको एक रोटी जैसा रोल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, आपको थोड़ा मोटा इसका थिकनेस रखना है। अब ये जो हमने सेट करने रखा था इसको भी निकाल लेंगे और इसको रोल कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत ही बढ़िया ये मिठाई बनके रेडी होती है। एक कप दूध और तीन चम्मच हमने बस घी इसमें यूज़ किया है। इसी तरह से आप करिए पेपर ऊपर रख के, अदरवाइज़ हमारे फिंगरप्रिंट्स आ जाएंगे तो इसकी शाइन अच्छी नहीं दिखेगी, फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। साइड्स में से ये जो एक्स्ट्रा है इसे कट कर लेंगे।
और इसको फिर से हम रैप कर लेंगे और इसको सेट होने के लिए आप रूम टेम्परेचर पे बाहर भी रख सकते हैं या आप आधा एक घंटे के लिए इसको फ्रिज में भी सेट होने के लिए छोड़ सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल इसे फ्रिज में रख रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, आधा घंटा हो चुका है और ये परफेक्टली सेट हो चुका है। ये देखिए, वाह, एकदम परफेक्ट। अब इसके पीसेस कट करते हैं। उससे पहले मैं इसे सिल्वर वर्क लगा दूंगी। तो दिस इज़ ऑप्शनल, अगर आप चाहें तो इसके ऊपर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं या इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं। कट करने के टाइम पे नाइफ़ को आगे पीछे ज़रूर करें, एक साथ नीचे ना दबाएं क्योंकि ये मिठाई थोड़ी चुई होती है फ्रेंड्स। तो ये देखिए परफेक्ट हमारी मिठाई रेडी है। दिवाली पे इंस्टेंट मिठाई अगर आप बनाना चाहते हैं तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। अगर आपको चॉकलेट पसंद है तो चॉकलेट फ्लेवर ऐड करें या कोई और कलर। लग रही है ना एकदम मार्केट हलवाई स्टाइल। कैसी लगी ये रेसिपी आपको ज़रूर कमेंट करें। अगले भी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया मिठाई की रेसिपी बताऊंगी। तो एक कप नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट ले लिया है और इसे लो फ्लेम पे हम रोस्ट करेंगे जब तक कि इसमें से खुशबू ना आने लगे और इसका कलर चेंज ना हो जाए। इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि ये और जले नहीं। 10 से 12 पान के पत्ते ले लिए हैं और ये थोड़े मेरे घर के भी हैं, सबको वॉश कर लिया है मैंने। अब रफली इसको इस तरह से हम तोड़ लेंगे। इसको कोई चॉप वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। इसकी डंडियाँ हटा के आप इसको रफली इस तरह से तोड़ लें। पान का फ्लेवर दूंगी फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया है। आपको अगर पसंद है तो ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा, मेरा तो फेवरेट है। यहाँ एक कप कंडेंस मिल्क ले लेंगे। अमूल का मिठाई मेट मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ, आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ एक बोल का यूज़ कर रही हूँ, अदरवाइज़ आप डायरेक्ट मिक्सी में इसको ले सकते हैं। तो पान डाल दिया है, साथ ही में कंडेंस मिल्क ऐड कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पीस लिया है और क्या बढ़िया कलर आया है। आपको अगर स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है तो थोड़े पत्ते और भी ऐड कर सकते हैं। अब चलिए इसकी स्टफिंग बना लेते हैं। तो तीन टेबलस्पून ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, इसमें काजू बादाम है और चार स्पून मैं टूटी फूटी लूँगी। तो रेड कलर है, अगर आपके पास मल्टी कलर है वो ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए, एक चम्मच के करीब सौंफ यानी फेनल सीड्स और तीन बड़े चम्मच गुलकंद ऐड कर लेंगे और इसका बढ़िया सा स्टफिंग हम रेडी कर लेंगे। अगर आपको लगे कि ये मिक्सचर थोड़ा ड्राई लग रहा है तो थोड़ा सा और गुलकंद आप ऐड कर सकते हैं और काजू बादाम आप पीस कर भी ले सकते हैं, मुझे इसी तरह से पसंद है। अब इसके छोटे छोटे हम बॉल बना लेंगे। ये देखिए आपको जिस साइज़ का बनाना है लड्डू उस हिसाब से आप ये अंदर की जो स्टफिंग है उसके बॉल बना लें। तो यहाँ मेरे सारे बॉल्स रेडी हैं। अब चलिए यहाँ एक पैन ले लिया है और ये जो डेसिकेटेड कोकोनट हमने रोस्ट किया था उसको फिर से पैन में ऐड करेंगे। इसलिए मैंने पैन से निकाला था कि ये ज़्यादा जल जाएंगे। अब इसमें फ्लेवर देने के लिए मैं आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ और जो हमने पेस्ट बनाया था पान और कंडेंस मिल्क का ये इसमें ऐड कर लेंगे।
और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ये अभी आपको थोड़ा ड्राई सा लग रहा होगा, इसलिए इसमें अब हम चार चम्मच के करीब दूध ले लिया है और मिक्सी में से सब लेते हुए इस दूध को इसमें ऐड कर लेंगे ताकि ये परफेक्टली बाइंड हो जाए। और इसको अच्छी तरह से हम पका लेंगे दो मिनट के लिए बस लो फ्लेम पर। ये हो चुका है फ्रेंड्स, अब गैस को ऑफ कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसको इस तरह से ले लेंगे। देखिए अच्छी तरह से बाइंड हो रहा है और इसको हम हथेली पे इस तरह से फैला दूंगी। ये देखिए, और जो स्टफिंग वाला लड्डू है, गुलकंद वाला लड्डू है, इसको अंदर रख के इसको सील कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया ये लड्डू बना है फ्रेंड्स और कलर भी देखिए एकदम परफेक्ट आया है। और इसको अब हम कोकोनट में रोल करेंगे और भी अच्छा लुक देने के लिए। ये देखिए, वाह, है ना बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सारे लड्डू बना लिए हैं। लग रहे हैं ना एकदम टेम्पटिंग, डिफरेंट स्टाइल की ये रेसिपी है। ऐसे लड्डू आपको हलवाई की दुकान पे भी नहीं मिलेंगे। तो घर पे अगर आप बना सकते हैं ऐसे माउथ मेल्टिंग लड्डू तो बाहर से लाने की क्या ज़रूरत। चलिए एक कट करके भी बता देती हूँ। ये देखिए, जब आप इसे खाएंगे मुंह में ब्लास्ट हो जाने वाला है। अगर आप पान के शौकीन हैं तो एक बार तो ये लड्डू की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आप दूसरी सारी मिठाई ज़रूर भूल जाओगे। और इस मिठाई को आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके हफ्ते के लिए आप बाहर रख सकते हैं। ज़्यादा बना रहे हैं तो इसको रेफ्रिजरेटर में स्टोर करें क्योंकि इसमें कंडेंस मिल्क और मिल्क ऐड किया है। कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट करें। अगली जो रेसिपी है दिवाली स्पेशल की, ये मेरी फेवरेट है। तो एक कप उड़द दाल ले लिया है और कोई भी कप ले लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली ही सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। इसे मैं अच्छी तरह से दो पानी से वॉश कर लूँगी ताकि इसकी गंदगी सारी निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छी तरह से इसे वॉश कर लिया है और इसे मैं अब प्रेशर कुकर में ऐड कर लूँगी और इसे हम बॉईल करने वाले हैं फ्रेंड्स। बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की ये रेसिपी है। अब जिस कटोरी से मैंने लिया था उड़द दाल, उसका डेढ़ गुना मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। देखिए ज़्यादा नहीं ऐड करना है, सिर्फ डेढ़ गुना। और ना ही इस दाल को आपको सोक करके रखना है, डायरेक्टली आप इसको ले लें, वॉश करें और इसको तुरंत ही आप बॉईल करने रखें। अब एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें नमक डाल दूंगी क्योंकि नमक हम अभी ही डाल रहे हैं, बाद में हम कुछ और ऐड नहीं करने वाले हैं। एक चम्मच मैं ले लूँगी अजवाइन। इसे इस तरह से हथेलियों के बीच में क्रश करते हुए डालें ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आए। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी सफ़ेद तिल। आप काले तिल भी ऐड कर सकते हैं, दो चम्मच के करीब मैं इसमें ऐड कर लूँगी। आप लाल मिर्च पाउडर का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, बट मैं इसी तरह से इसको रखने वाली हूँ। एक चम्मच ही हम इसमें ऑयल डालेंगे, इसमें ज़्यादा मोइन भी नहीं पड़ता फ्रेंड्स, बस एक चम्मच ही हमें ऑयल डालना है, जो घर पे छोटा चम्मच होता है वही। मिक्स कर लिया है और चलिए प्रेशर कुकर को बंद कर लेंगे। आप बड़ा वाला प्रेशर कुकर लीजिएगा फ्रेंड्स और मीडियम फ्लेम पे दो सीटी लगा दीजिए।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने बाद में इसको शिफ्ट कर लिया था बड़े वाले इस पर और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से दाल बॉईल हुई है और पानी भी एक्सेस नहीं है, ये देख सकते हैं आप, अच्छी तरह से क्रश हो रहा है। अब मैं क्या करूँगी, एक स्पैचुला ले लूँगी और मैं दाल को इस तरह से स्मैश कर लूँगी। एकदम अच्छी तरह से बॉईल हुई है दाल। ये देखिए बहुत ही बढ़िया चकली की रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंड्स, जिसमें हम मैदा नहीं यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ एक चम्मच तेल के साथ इसे बनाने वाले हैं और इतनी खस्ता और इतनी बढ़िया ये चकली बनती है, बिलीव मी। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक से डेढ़ कप के करीब चावल का आटा, और चावल का आटा वही कटोरी से लिया है जो कटोरी से हमने दाल ली थी। तो थोड़ा आप चावल का आटा बचा के रखें और इसे गरम-गरम में ही आपको बांधना है। दाल अभी भी गर्म है फ्रेंड्स और इसे मिक्स करके रख दिया है। चावल का आटा उतना लगेगा कि जितना इसमें आटा अच्छी तरह से बन जाए। अब इसको पाँच मिनट के लिए इसी तरह से रहने देती हूँ और बाद में हम इसको आटा गूँथेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, हल्का गुनगुना है अभी, तो थोड़ा-थोड़ा मैं इस तरह से हथेलियों से ही इसका आटा लगा दूंगी। ये देखिए, अगर आपको लगे कि ये अभी ज़्यादा गीला है तो चावल का आटा ऐड करें, अदरवाइज़ आप इसी तरह से करें। इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड ना करें, दाल में ही हमें चावल का आटा ऐड करके इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा डो बना लेना है। ये देखिए, अब आप पाँच से सात मिनट के लिए इस तरह से इसे मसलते जाएं और इसे एक चिकना सा डो बना लें। मैं इसे ले लेती हूँ इस तरह से मैट पर और अच्छी तरह से इसको मसलते जाऊंगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लूँगी और इसको एक मिनट के लिए और इसको नीड कर लेंगे ताकि सॉफ्ट सा और चिकना सा ये आटा बन जाए। ये देखिए, बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है, दाल में ही हमने ये आटा लगाया है, एकदम सॉफ्ट ये आटा लगा है। अब चकली बनाने का ये मशीन ले लेंगे और इसको अंदर के तरफ हम ऑयल लगा के ग्रीस कर लेंगे और इसमें भी हम लगा देंगे इस तरह से, और लोई लेके इसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया ये चकली बनती है। परफेक्ट मेजरमेंट मैंने आपको बताया है फ्रेंड्स। और दूसरे आटे को आप कवर करके रखिए ताकि वो ड्राई ना हो। इसको बंद कर लेते हैं और मैं क्या करती हूँ, इस तरह से लंबे लंबे मैं पहले गिरा लेती हूँ और फिर इसको रोल करती जाती हूँ। तो सिंगल हैंड से अगर आप कर रहे हैं, आपके पास कोई और नहीं है हेल्प करने के लिए, तो आप इस तरह से करें। मैं गोल गोल नहीं बनाती हूँ, मैं इस तरह से फटाफट से लंबे लंबे इस तरह से बना लेती हूँ और जितनी छोटी बड़ी चकली चाहिए उस हिसाब से आप करें। मुझे ये साइज़ ठीक लगती है कि एक टाइम पे एक पर्सन खा लेता है, वो तोड़ के खाता है आधा अधूरा, वो मुझे पसंद नहीं है। आप क्या बोलते हो ज़रूर बताइएगा मुझे। तो यहाँ मैंने सारी चकलियाँ बना ली हैं फ्रेंड्स और चलिए अब इसे फ्राई करने की बारी है। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है फ्रेंड्स और जब ये गर्म हो जाए तो हम मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए, तेल अच्छा खासा गर्म है लो फ्लेम पे अगर ठंडे तेल में डालेंगे तो चकली एकदम बिखर जाएगी, तो इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स। और सारी चकली को इस तरह से स्पैचुला पे दो दो लेते हुए आप डाल दें ताकि जल्दी से जल्दी हमारी चकली आ जाए। ये उड़द दाल की चकली है तो लाल कलर तो नहीं आएगा फ्रेंड्स, इसका एकदम ऐसे लेमन येलो कलर जैसे आएगा। इसे उलटते पलटते अच्छी तरह से इसे फ्राई कर ले। अब आपको फ्लेम मीडियम टू लो पे ही इसे फ्राई करना है। ये देखिए बढ़िया सी हमारी चकली रेडी है। इसे टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लेते हैं ताकि एक्सेस ऑयल सारा निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चकली यहाँ रेडी है। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो बढ़िया सी हमारी चकली रेडी है, देख सकते हैं आप, इसका कलर भी एकदम बढ़िया है। अगर आप लाल मिर्च डालेंगे या आप हरी मिर्च डालेंगे तो इसका अलग कलर आपको दिखेगा, बट मुझे इसी तरह से पसंद है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आपने बहुत सारी चकली ट्राई की होगी, बट ये देखिए इस तरह से आपके मुँह में जाते ही घुल जाने वाली एकदम परफेक्ट चकली है फ्रेंड्स। ये देखिए, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। परफेक्ट रेसिपी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको बताई है। तो इस दिवाली पे इस टाइप की चकली ज़रूर बनाइएगा। कैसी लगी आपको ये तीनों रेसिपीज़, कौन सी पसंद आई और आगे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं उसके लिए भी ज़रूर कमेंट करिएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.